इसकी क्वालिटी इसको नहीं देखा। ओ तेरी, ओ भाई क्या जंप लगा रहा है यार ये। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड। ओ भाई मजा ही आ गया। एक बार ऐसा करता हूँ अपनी इस मशीन को कूद के देखता हूँ और इसकी हैंडलिंग वगैरह तो भाई बहुत ही ज्यादा सही है। मुझे ऐसा लग रहा है भाई मैंने ना बहुत ही हेल्दी घोड़ा ले लिया भाई, इसके अंदर ना बहुत ज्यादा पावर है। अपने बार्न हाउस के अंदर, ओ भाई बार्न हाउस के अंदर भी कूद के चला गया यार। Hey guys welcome to my channel. आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं ranch simulator और ये सीरीज का एपिसोड तेरह है। तो इससे पहले कि अगर आपने एपिसोड नहीं देखे तो मैं आई बटन में प्लेलिस्ट की लिंक दे दूंगा, अगर आप चाहो तो देख सकते हो। और ये सीरीज ना भाई बहुत ही ज्यादा बढ़िया है, तो आप देखोगे तो आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। और लास्ट एपिसोड में भाई हमने अपने लिए ना ये फ्यूल टैंकर खरीद लिया था जिसकी कैपेसिटी भाई एक हजार लीटर है, लेकिन हमारे पास इतना पैसा था नहीं तो सिर्फ मैंने पांच सौ लीटर इसके अंदर तेल भरवाया था और अभी भी इसके अंदर भाई चार सौ चौवालीस लीटर तेल बाकी है। मतलब भाई इससे ना हमारा बहुत काम चल जाएगा। और साथ ही भाई मैं चार पिक्स भी अपने लिए खरीद के लेके आया था जो कि शायद थोड़े बहुत बड़े भी हो चुके हैं। एक बार ना मैं इनके फूड साइकिल पे भी नजर मार के देख लेता हूँ भाई कि इसके अंदर कितना फूड बाकी है। इसके अंदर जीरो फूड हो गया भाई, मेरे एनिमल मर जाते हैं मुझे पता भी नहीं चलता। तो ठीक है मैंने इसको फिल कर दिया है। और विंड मिल से ऐसा करता हूँ पानी भी चारों तरफ सप्लाई कर देता हूँ। और ठीक है एक बार ना बार्न हाउस में अरे यार ये बैल है या फिर गाय, ओ निकल जाएगी बाहर। अरे यार ये वाला गेट तो इसने ब्लॉक कर रखा है तो मुझे दूसरे वाले गेट से जाना पड़ेगा। तो एक बार ना ऐसा करता हूँ अंदर जाके ना भाई इनकी हेल्थ वगैरह भी चेक कर लेता हूँ मैं। और साथ ही अबे यार रस्सी क्यों बांध रहा है इसमें, साथ ही ये भी देख लेता हूँ कि भाई कितना फूड बाकी है। अबे जीरो फूड, अभी तो मैंने भर दिया था ना, ये क्या हो रहा है भाई, मैंने फीडर तो फुल कर दिया था और ये बकरा, अच्छा ये मर गया क्या? ओ भाई कैसे मर गया ये? नहीं नहीं यार मैं नहीं मारा था शायद इसको, क्योंकि ये मेल बकरा है ना इसलिए। ठीक है आ, अब भाई वो सर्कुलेट करना पड़ता है उसके बाद ही वो जाता है। ठीक है अब आ गया होगा शायद, हाँ ठीक है अब आ चुका है। इसके अंदर आ चुका है दस, इसके अंदर आ चुका है दस और दस दस करके भाई सब में आ चुका है। तो ठीक है ये तो बढ़िया बात है। तो मुझे ऐसा लगता है भाई आगे चल के ना मुझे एक और ऑटोमेटिक फीडर बनाना पड़ेगा, एक से शायद मेरा काम नहीं चल पाएगा। और मैंने ना भाई थोड़ा सा ऑफलाइन खेल के अपनी ऑयल ड्रिलिंग मशीन साइड से ना थोड़ा सा ऑयल भरवा के भेज दिया था, जिससे मुझे तीन हजार डॉलर का फायदा हो चुका है। और भाई मुझे ना आप में से किसी भाई ने कमेंट करके बोला था कि आप ना इस गेम में हॉर्स खरीदो। हॉर्स मतलब भाई घोड़ा, मतलब भाई मुझे पता ही नहीं था कि इस गेम में घोड़े भी हैं और हम उसको खरीद सकते हैं। तो जैसे मुझे पता चला ना भाई मैं तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो गया कि भाई घोड़ा तो होना ही चाहिए हमारा रैंच है तो, क्योंकि इन जानवरों के बीच में भाई ये घोड़ा होगा तो अलग ही भाई स्वैग होगा और बहुत ज्यादा मजा आएगा। और ये देखो भाई कैसे फैला हुआ सामान पड़ा हुआ है हमारे पिछले घर का। मतलब लास्ट वीडियो में भाई मैंने ना अपना घर तोड़ दिया था पिछला वाला, क्योंकि हमने भाई शानदार सा आलीशान फार्म हाउस बना दिया था जो कि सामने है। तो हमारे पुराने वाले घर का सामान ना भाई ऐसे बिखरा हुआ है। तो ठीक है इसको तो मैं ऐसा करता हूँ ट्रॉली में भर के रख देता हूँ और इसको अपने नए वाले घर में शिफ्ट कर दूंगा, क्योंकि नए वाले घर में भाई बाकी कम काम करने वाले हैं बहुत सारे, जैसे कि सॉसेज वगैरह या फिर मीट बॉल्स वगैरह या फिर भाई बहुत सारी और भी चीजें होती है। और चीज मेकिंग का भी काम हम वहीं करने वाले हैं। तो जितना भी जरूरत का सामान है भाई मैं शिफ्ट कर दूंगा तो सही रहेगा। ये एग बास्केट है ना, इसको तो मैं अपनी मुर्गियों के फार्म में ही रख देता हूँ। और ये मुर्गियों की भाई पता नहीं क्या दिक्कत है, एक जगह पे इकट्ठी होके बैठ जाती है। और इनका फूड वगैरह मैं चेक कर लेता हूँ भाई कितना हो रखा है। ठीक है ठीक है फूड फुल है भाई, क्योंकि मैंने ऑटोमेटिक फीडर से फुल कर दिया था ना तो सारे ही फुल हो जाते हैं। और मैंने इतना शानदार घर बना लिया ना, फिर भी भाई मैं कभी कभार टेंट में सो जाता हूँ। तो मैं सोच रहा हूँ ये टेंट ना हमारे इस रैंच में इतना ज्यादा सही नहीं लग रहा, तो भाई नहीं नहीं अभी नहीं हटा रहा, बाद में चलो हटा देंगे। अब अभी तो भाई बहुत सारी चीजें ऑलरेडी फैल हुई है, तो इसको भी भाई ऐसे ही रहने देते हैं, बाद में ठीक कर देंगे। फिलहाल तो ये अंडे वाली मशीन आ जाएगी। और एक कॉन्क्रीट और ये मेटल्स और वुड भी पड़ी है थोड़ी बहुत, तो इसको तो अभी मैं यहीं पड़े रहने देता हूँ। और भी भाई मेरा बहुत सारा सामान आप देख सकते हो कैसे पड़ा हुआ है। तो इसके लिए ना मुझे शायद एक स्टोर रूम बनाने की जरूरत है, मतलब एक स्टोर रूम अगर होगा ना हमारे पास तो सारा एक्स्ट्रा सामान जो हमारे काम का नहीं है ना उसको मैं उसमें भर के रख दिया करूंगा, वो बढ़िया रहेगा। फिलहाल तो भाई जितना भी मैंने सामान इसके अंदर भर लिया ना, इस अपनी यूटीवी से इसको अटैच कर लेता हूँ छोटी वाली कार्ट को। और रुक जा रुक जा रुक जा, और ये से अटैच हो जाएगी, हो जाएगी, ठीक हो चुकी है भाई, बढ़िया। रेंच में सामान इधर से उधर करना होगा ना तो उसके लिए ना छोटी वाली कार्ट भाई बहुत ज्यादा जरूरी है। और ज्यादा सामान अगर ले जाना है तो बड़ी वाली कार्ट तो हमारे पास है ही, जो कि सही में भाई बहुत ज्यादा बड़ी है, इसके अंदर तो अनलिमिटेड सामान आ जाता है। और छोटी वाली कार्ट को ना मैं यहीं डिटैच करके रख जाता हूँ, अब छोड़ देना इसको। तो ठीक है, मैंने इस वाली कार्ट को तो मैं यहीं छोड़ देता हूँ और अपने बाकी के काम मैं देख लेता हूँ। तो आज ना भाई मुझे ना हॉर्स खरीदना, और ये देखो बकरी का बच्चा लास्ट वीडियो में भाग गया था क्योंकि मैं बैल लेके आया था, और बैल की वजह से भाई ये बच्चा अब निकलने चला गया था और मैंने ना इसको अंदर ही नहीं रखा था। वो तो बढ़िया भाई अभी भी ये जिंदा है, वरना मेरा नुकसान हो जाता। तो भाई मैं क्या बोल रहा था, हाँ मुझे ना हॉर्स खरीदना, उसके लिए भाई मुझे थोड़े बहुत पैसे की और जरूरत पड़ने वाली है। कम से कम भाई मेरे पास सात या आठ हजार डॉलर होंगे ना तो ही मैं शायद हॉर्स खरीद पाऊंगा। और हॉर्स खरीदने के बाद भाई हम उसको ऐसे तो नहीं रख पाएंगे अपने बार्न हाउस में, या फिर भाई बार्न हाउस में रख सकते हैं शुरुआत के लिए। तो एक बार मैं देख लेता हूँ हॉर्स के रखने के लिए कोई इसमें इंतजाम दे रखा है क्या, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, कोई ट्रेनिंग ग्राउंड या फिर कुछ ऐसी चीज जिसमें हम हॉर्स को रख सके अपने को। तो इसमें तो भाई I think कोई हॉर्स का सामान मुझे अभी तक तो नहीं दिखाई दिया है। मुर्गियों वाले में चेक कर लेता हूँ, नहीं मुर्गियों वाले में भी नहीं, इसमें चेक कर लेता हूँ, इसमें शायद हो सकता है। और रुको रुको रुको, पीछे शायद मैंने कुछ देखा था, ये क्या ट्रेनिंग पैड डॉग, भाई ये क्या चीज है? ओ तेरी, ओ भाई ये क्या है, ये तो बहुत ही ज्यादा तगड़ा औसम लग रहा है भाई। ये तो मुझे ऐसा लगता है हॉर्स के ट्रेनिंग का ही अरीना या फिर एरिया भाई। इसके अंदर एक बार मैं देख लेता हूँ क्या क्या चाहिए। सौ वुडन प्लैंक्स चाहिए और चार मेटल चाहिए। अबे भाई मेरे पास वुडन प्लैंक्स हैं क्या? मेरे पास पैसा तो बहुत है, या फिर मेरे पास मशीनें हैं तो मैं, अच्छा मेरे पास अच्छी खासी वुड पड़ी हुई सामने, पेड़ जो मैंने काटे थे पिछली से पिछली वीडियो में, तो उनसे मैं वुड बना लूंगा, क्योंकि आज मैं वुड खरीदूंगा ना तो भाई इतना पैसा है नहीं, क्योंकि मैं ऑलरेडी घोड़ा खरीदने वाला हूँ अपने लिए। और थोड़ी बहुत वुड भाई मेरी ट्रॉली में भी पड़ी हुई है, शायद मैं देख लेता हूँ कितनी है इसमें। I think, अरे यार इसमें तो कुछ भी नहीं है, इससे तो कुछ भी नहीं होने वाला। तो ठीक है, सबसे पहले ऐसा करता हूँ मैं अपनी ऑयल ड्रिलिंग साइट पर जाके ना उसमें तेल भर के आ जाता हूँ, क्योंकि भाई मैं ऑफलाइन खेल के जब तेल निकाल के लाया था ना उसका ना फ्यूल बिल्कुल खत्म हो गया था और वो काम करने से रुक गई थी। तो सबसे पहले तो भाई अपनी दो जेरी कैन में उठा लेता हूँ, क्योंकि उसके अंदर I think पचास पचास सौ लीटर फ्यूल आ जाता है, और उसके अंदर मैं फ्यूल भर के आ जाऊंगा और उसके बाद फिर वो तेल बनाना शुरू कर देगी। फिर बाद में ना हम तेल बेच के भी अपना प्रॉफिट कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो भाई मेरा ये फ्यूल टैंकर है, इसके अंदर बहुत सारा तेल है, तो अपनी जेरी कैंस को मैं भर लेता हूँ। और जेरी कैंस को भरने के लिए मुझे इसके पीछे जाना पड़ेगा। ये रहा इसका नोजल, इससे मैं इसको भरना शुरू कर देता हूँ। और ये भाई बहुत ही ज्यादा स्पीड से भर रहा है, तो ठीक है। इस वाली जेरी कैन में तो पहले से ही थोड़ा बहुत तेल है, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और हमारी गाड़ी के अंदर भी शायद ठीक ठाक फ्यूल है, तो टेंशन वाली बात नहीं है। और इस वाली नोजल को इसमें लगा देता हूँ, इस वाली जेरी कैन को रख देता हूँ इसके अंदर। और ये वाली जेरी कैन भी भर चुकी है फुल, तो ठीक है इस वाली को भी रख के अपनी यूटीवी में। और जल्दी से भाई अपनी ऑयल ड्रिलिंग साइड पर जाकर उसमें तेल भर के आ जाता हूँ, क्योंकि हम एक दो घंटे यहाँ पे काम करेंगे ना तब तक तो वो भाई काफी ज्यादा तेल बना देगी। और उस तेल को बेच के भाई बहुत ज्यादा प्रॉफिट होता है, क्योंकि एक बैरल तेल ना भाई पांच सौ डॉलर का जाता है और हम ऐसे आठ या दस बैरल बेच देते हैं ना तो कम से कम पांच हजार डॉलर हमारे पास आ जाते हैं, जो कि बढ़िया बात है। और एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, मैंने ना इस कार डीलरशिप के साइड में एक बैंक देखा था, इधर है क्या बैंक? हाँ है भाई, ये बैंक है, इसका नाम क्या है पता नहीं, इस बैंक का नाम थोड़ा अजीब सा ही है, हेडे बैंक, हेडल बैंक है या फिर हेडे बैंक है भाई, कुछ समझ नहीं आ रहा। ये शायद मुझे लोन दे सकते हैं, अगर इन्होंने मेरे को लोन दे दिया ना भाई तो तो बहुत ही ज्यादा बढ़िया हो जाएगा। और इनके पास ना भाई पांच तरह के लोन है, ढाई सौ, पांच सौ, हजार और ढाई हजार। तो पांच सौ ढाई सौ से मेरा काम नहीं चलेगा, मैं ढाई हजार का लोन ले लूंगा। लेकिन इसकी इंटरेस्ट रेट देखो भाई ट्वेंटी फाइव परसेंट है, एटी सिक्स डॉलर मुझे पर डे देने पड़ेंगे भाई। तो मैं ले लेता हूँ भाई, मुझे पैसे की जरूरत है इस टाइम, और मैंने ले लिया। एक बार मैं ऐसा करता हूँ, मेरे पास पांच हजार पांच सौ साठ डॉलर हो चुके हैं, जिनमें से ढाई हजार डॉलर है भाई लोन के। तो I think भाई मेरे पास ना घोड़ा खरीदने जितने तो पैसे हो चुके हैं। अब मैं ऐसा करता हूँ जल्दी से ऑयल ड्रिलिंग साइट पर जाके वहां पे फ्यूल भर देता हूँ। उसके बाद मैं थोड़े से एक या दो हजार डॉलर और कमाने वाला हूँ, और उसके बाद फिर हम अपने लिए घोड़ा खरीदेंगे। और घोड़ा खरीदने से पहले ना मैं सोच रहा हूँ उसके लिए ना भाई ट्रेनिंग ग्राउंड बना ही दूंगा, क्योंकि हम घोड़ा खरीद के ले भी आए तो उसको रखेंगे कहाँ भाई, उसको रखने के लिए प्रॉपर ट्रेनिंग ग्राउंड का होना बहुत जरूरी है। और यहाँ पे जो दो मीट के पीसेस कैसे पड़े हुए हैं भाई, इधर कौन छोड़ गया? कोई जंगली जानवर को शायद अपना शिकार थोड़ा बहुत खा के छोड़ गया होगा। तो ठीक है भाई, ये दो मीट के पीसेस भी हम बेच देंगे, वाइल्ड मीट है, ठीक ठाक पैसे में चला जाता है। तो फायदे वाली चीज भाई मुझे छोड़नी नहीं चाहिए इस टाइम पे, क्योंकि मुझे सही बताऊं पैसे की बहुत ज्यादा जरूरत है इस टाइम। और जो मेरी ऑयल ड्रिलिंग साइट है ना भाई वो दो सौ मीटर ही दूर है, तो जल्दी से स्पीड बूस्ट मार के मैं निकल लेता हूँ। तो ऑलराइट गाइस, हम आ चुके हैं अपनी ऑयल ड्रिलिंग साइट पे, और ये देखो भाई बिल्कुल रुकी पड़ी है, बिल्कुल जाम पड़ी है भाई, इसके अंदर तेल ही नहीं है तो ये काम कैसे करेगी। तो इसके अंदर मैं फ्यूल डाल दिया है, और ये देखो भाई काम करना इसने शुरू कर दिया है। और फिलहाल ना इसके अंदर जीरो परसेंट ऑयल है, क्योंकि भाई लगभग मैं सात बैरल भर के यहाँ से ले गया था और उनको बेच के ही भाई मुझे तीन हजार डॉलर मिले थे। और ये वाली जेरिकन खाली हो गई क्या? ठीक है, ये वाली खाली होगी ना तो इसको तो रख देता हूँ अपनी इस यूटीवी में, और इस वाली जेरिकन को इसके अंदर फुल कर देता हूँ। ठीक है, ये इसके अंदर भरती रहेगी। अब यहाँ से मैं निकल लेता हूँ और अब चलते सीधा अपने रेंच पे, और वहां से ऐसा करूंगा एक दो पिक्स में और मारने वाला हूँ, और साथ ही भाई मैं चीज भी बनाने वाला हूँ, क्योंकि आज ना भाई चीज का और पॉर्क का प्राइस बहुत ज्यादा हाई चल रहा है, इंटू टू चल रहा है। हमें ना भाई चीज के और पॉर्क के डबल पैसे मिलने वाले हैं। तो भाई जल्दी से मैं अपने रेंच पे चला जाता हूँ। और भाई शाम के ना पांच भी बजने वाले हैं, मतलब आठ बजे तो भाई अंधेरा भी हो जाएगा। तो मुझे ना भाई सारे के सारे काम निपटाने जल्दी से जल्दी, और उसके बाद फिर अगले दिन अपने लिए हम घोड़ा खरीदेंगे। भाई मैं बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ अपने घोड़े को देखने के लिए। मतलब भाई व्हाइट या फिर ब्लैक हॉर्स अगर मैं मिल जाएगा ना तो भाई क्या ही कहने, बहुत ज्यादा मजा आ जाएगा, क्योंकि काला घोड़ा और सफेद घोड़ा भाई सबसे हटके लगते हैं देखने में। बाकी भाई वो पीले या चितबर्रे से जो होते हैं ना वो इतने ज्यादा अच्छे नहीं लगते भाई। प्लेन ब्लैक या फिर प्लेन व्हाइट घोड़ा अगर हमारे हाथ पड़ गया ना तो भाई मजा आ जाएगा। लेकिन भाई मुझे लगता नहीं कि आसानी से मिलेगा, क्योंकि भाई व्हाइट और ब्लैक घोड़े की डिमांड सबसे ज्यादा रहती है। फिलहाल तो मैं अपने रेंच पे आ चुका हूँ और ये देखो भाई क्या से प्यार करने लग रहे हैं हमारे एनिमल्स आपस में। तो सबसे पहले तो मैं ऐसा करता हूँ अपना चीज मेकिंग शुरू कर देता हूँ। और ये देखो भाई क्या टाप के निकला यहाँ से। तो ऑलरेडी मैंने एक चीज तो बना के रखा हुआ था जिसको मैं बेच के नहीं आया था, और वो भाई मैंने बनाया था ब्लू मोल्ड से, जो कि भाई बहुत ही ज्यादा महंगा होता है। और ये ना हंड्रेड परसेंट कुक भी हो चुका है। तो ठीक है, इसको तो निकाल के अपने इसके मैं बाहर ही रख देता हूँ। और बाहर के लाइट नहीं है क्या? या भाई यार इसको तो ऐसा करता हूँ मैं यहाँ रख देता हूँ इसके ऊपर, ठीक है, जाते टाइम में ले लूंगा, इसके ऊपर नहीं रख सकता क्या? ठीक है, यहाँ रख देता हूँ। और अपनी गाय से मैं बहुत सारा दूध निकाल लेता हूँ और फिर उस दूध से भी मैं ऐसा करूंगा चीज बना लूंगा। लेकिन एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड भाई, एक सेकंड, इस जेरीकन को यहाँ रख दे। मैं ऐसा करता हूँ एक बार ना अपने ग्रीन हाउस पे भी नजर मार लेता हूँ भाई, उसमें कितनी सब्जियां उग चुकी है भाई। सब्जियां बेच के भी तो हम प्रॉफिट कमा सकते हैं ना। ये ग्रीन हाउस किस काम का हमारे। और भाई ये क्या हाल है, ये पौधे पीले कैसे पड़ गए? अच्छा भाई ज्यादा टाइम तक अगर ये लगे रहते ना तो भाई ये पीले पड़ जाते। ये देखो भाई स्ट्रॉबेरीज, मेरे टमाटर वगैरह सारे सूख चुके हैं। और ये मेरे अंगूर की खेती वगैरह भी भाई जा चुकी है। बस मेरे पाइनएप्पल ठीक है ना, हाँ भाई मेरे पाइनएप्पल ठीक है, तो इनको मैं हार्वेस्ट कर लेता हूँ। और पाइनएप्पल तेरा ही सहारा भाई फिलहाल तो। और पाइनएप्पल को बेच के भाई मुझे कोई ज्यादा प्रॉफिट तो नहीं होगा, लेकिन ठीक है भाई जितना भी होगा, आज पैसे की सही में जरूरत है, सारी की सारी चीजें मैं बेचने वाला हूँ। और भाई कभी कभी तो मुझे ऐसा लगता है ये मैंने ग्रीन हाउस फालतू भी बनाया। मैं ऐसे खेती करने वाले बेड ना भाई अगर जमीन पे भी लगा देता ना तो वहां पे भी भाई हमारी खेती हो जाती। तो भाई मैं एक दिन पता क्या करूंगा, इसके चारों तरफ फेंसिंग करूंगा, वहां पे भाई बहुत सारे बेड लगाएंगे और इस ग्रीन हाउस के ना बाहर खेती करने की कोशिश करेंगे। अगर भाई वहां पे भी खेती हो गई ना फिर तो भाई हमें बहुत ज्यादा प्रॉफिट होने वाला है, क्योंकि जमीन हमारे पास अनलिमिटेड है, हम बहुत सारे बेड लगा देंगे और बहुत सारी खेती कर लेंगे, जिससे भाई हमें बहुत ज्यादा प्रॉफिट होगा और पैसे की फिर हमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। फिलहाल तो भाई ऑयल ड्रिलिंग वाला जो धंधा है ना वो भी बहुत ही ज्यादा बढ़िया है, उससे भी हमें अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाता है। लेकिन भाई वो ना बहुत ज्यादा टाइम लेता है, मतलब हमारी जो मशीन है ना बहुत ज्यादा चलती है, उसके बाद हमें तेल मिलता है। लेकिन जब भी तेल मिलता है ना भाई बहुत ही ज्यादा प्रॉफिट हो जाता है। फिलहाल तो मैं ऐसा करता हूँ गाय से दूध निकाल लेता हूँ। और I think मेरे पास दो गाय है या फिर एक गाय है, या भाई मेरे पास शायद एक ही गाय है, बाकी का शायद मेरा बैल है जो कि मैं शायद लास्ट वीडियो भी खरीद के लेके आया था। इसने तो नो मिल्क बोल दिया भाई, इसने मेरी औकात दिखा दी नो मिल्क बोल के। और अपना मिल्क भर देता हूँ मैं अपनी इस वाली बकेट में। और मेरा बैल किधर है भाई? बैल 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 भाग गया क्या? ओ बैल वो रहा पीछे, ठीक है। ये प्रेग्नेंट हो चुकी है वैसे हमारी गाय, तो ये ना जल्दी से हमें बच्चे भी दे देगी, तो कोई टेंशन नहीं है। अब ऐसा करता हूँ मेरे पास ना बकरियां बहुत सारी है, क्योंकि लास्ट वीडियो भाई मैंने अपने बकरे मार दिए थे, क्योंकि भाई वो बकरे सिर्फ खाना खा रहे थे और हमारे फूड को वेस्ट कर रहे थे। बकरी तो भाई कम से कम दूध देती है, बच्चे देती है, तो बढ़िया बात है। बकरे मेरे पास ज्यादा थे तो मैंने एक बकरे को छोड़ के सारे बकरे मार दिए थे, क्योंकि भाई हम ना रेंच चला रहे तो हमें हर चीज का प्रॉफिट देख के चलना पड़ता है, वरना भाई हम बर्बाद होते हैं, टाइम नहीं लगेगा। और भाई अपने बाकी के बकरे मार के बाकी के जानवर बचाना ये समझदारी वाला काम है। अगर हम उनको नहीं मारे तो उनके चक्कर भाई हमारे बाकी के जानवर मर जाएंगे भूख प्यास से, तो ये सही नहीं रहता। फिलहाल तो भाई सारे के सारे, ओ शिट भाई ये तो मेरे से नाराज हो गई, बोल रही तू ढंग से दूध निकालना नहीं आता तुझे, तो मैं फिर से ट्राई करता हूँ। तो ऑलरेडी गाइस इसने भी मेरे को बोल दिया नो मिल्क निकल, तो इससे भी मैंने दूध ले लिया। और मेरे पास ना भाई चार लीटर दूध हो चुका है बकरी का, और ये वाली बकरी से मैंने दूध ले लिया था कि भाई एक तो मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ, ओ नहीं लिया था इससे मैंने दूध, तो मुझे ना शायद कोई निशानी वगैरह ला के इनके ऊपर लगानी पड़ेगी, जिससे ना मुझे पता चल जाए कि मैंने कौन सी बकरी का दूध लिया है। और इसने भी भाई नो मिल्क बोल दिया है। अब मैं चेक कर लेता हूँ भाई मेरे पास कितनी बकरियां और है। मेरे पास अभी भी भाई काफी ज्यादा बकरियां हैं और भाई मेरे को पता ही नहीं चल रहा मैंने ओ ये देखो भाई सूसू पॉटी पता नहीं क्या ही करने लग रही है। इससे भी मैं दूध निकाल के देख लेता हूँ। इससे तो मैंने ले लिया था, नो मिल्क बोल रही है ये।
इससे देख लेता हूँ। तो लड़की मैंने सारी बकरियों से शायद मैंने दूध ले लिया है, अब कोई भी बकरी या फिर गाय नहीं बची जिसका दूध मुझे लेना है। और मेरे पास ना पच्चीस लीटर दूध हो चुका है, तो इससे ठीक ठाक कितने चीज बन जाएंगे भाई मेरे को कोई आइडिया नहीं है, पर जितने भी बनेंगे भाई मुझे बनाने हैं। और मैंने ना भाई यहाँ पे एक टेबल ला के इसके ऊपर स्टोव भी लगा दिए थे दो, क्योंकि मेरे पास ना पॉट ज्यादा है और गैस के स्टोव सिर्फ दो ही थे, तो मुझे ना भाई अलग से कुकर ला के लगाने पड़े, जिससे ना भाई मैं ज्यादा से ज्यादा चीज एक बार में बना पाऊंगा। तो मेरे जितने भी बर्तन है ना भाई उनको मैं एक बार ऐसा करता हूँ इसके ऊपर लगा देता हूँ और दूध डाल के चीज मेकिंग कर देता हूँ शुरू। और मेरे पास मोल्ड भी है ना, तो ठीक है, नहीं नहीं मोल्ड में नहीं मिला रहा यार, क्योंकि मोल्ड मिलाऊंगा ना तो बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है चीज को कुक होने में। तो मैं ना बिना मोल्ड के ही चीज बनाने वाला हूँ। और मेरे पास बर्तन की कमी रह गई भाई, तो मेरी ट्रॉली में बाहर और एक और पॉट रखा हुआ है ना, हाँ एक और पॉट रखा हुआ है, तो इससे भी मैं ले लेता हूँ। और इसके अंदर भाई तीन लीटर दूध पड़ा है गाय का, तो मैं देख लूंगा इसका भी यूज आ जाए तो। और इसको डाल देता हूँ यहाँ पे, और इसके अंदर अभी भी सत्रह लीटर दूध है, तो ठीक है भाई जितना भी दूध हो जाएगा सारा का सारा मैं चीज बनाने वाला हूँ। और जो बिना मोल्ड का जो चीज होता है ना भाई वो बहुत ही जल्दी कुक हो जाता है और इससे भी भाई ठीक ठाक पैसा में मिल जाते हैं। तो जितना भी चीज भाई बनेगा बिना मोल्ड के तो मैं उसको बनाने वाला हूँ और उसको फिर बेच के भाई थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो जाएगा। साथ ही मैं सोच रहा हूँ अपने एक पिग को भाई आज निकाल देता हूँ, मतलब उसको मार के उसके सारे के सारे मीट पीसेस भी बेच देता हूँ, क्योंकि आज ना भाई पोर्क का प्राइस डबल चल रहा है और मेरे पास एक या दो पिग तो हैं जिनका फुल साइज हो चुका है। तो अगर उनको मैं मार के बेचूंगा ना तो भाई मुझे काफी ज्यादा पैसा मिल जाएगा। अभी भी इसके अंदर तेरह लीटर दूध बाकी और ठीक है भाई छह चीज आज बन जाएंगे और छह से ज्यादा नहीं बन पाएंगे, तो ठीक है भाई छह चीज मैं बना लेता हूँ। और छह को बेच के आई थिंक मेरे पास साढ़े तीन सौ डॉलर हो जाएंगे, जो कि भाई बढ़िया अमाउंट है फिलहाल, क्योंकि हमारी ना गरीबी चल रही है। और इसके अंदर भाई ये मेरी मशीन है और ये मेरा मोल्ड है भाई, तो ठीक है इसको भी मैं रख देता हूँ। ये व्हाइट मोल्ड है फिर ब्लू मोल्ड है, ये तो व्हाइट मोल्ड है, हाँ भाई ये व्हाइट मोल्ड है। और ये भी ठीक है, ये मैंने बकरी के दूध में डाल के शायद एक बार चीज बनाया था, जिससे मुझे इतना ज्यादा प्रॉफिट नहीं हुआ था, तो मैं इतना ज्यादा खुश नहीं हुआ था। तो जितनी भी भाई मेरा सामान है ना मैं सबको ला के इस वाले अंडे वाली मशीन को तो मैं ये रख देता हूँ, क्योंकि अंडे वाली मशीन को मैं यूज तो कभी करता नहीं हूँ। और मैंने ना भाई ऐसा ही एक बार खरीद ली थी और इसका इतना ज्यादा अच्छा यूज भी नहीं है। और अंडों से याद है भाई मेरी मुर्गियों ने भी अच्छे खासे अंडे दे रखे होंगे, तो आज ना भाई मैं अपने सारे के सारे अंडे भी बेचने वाला हूँ और उनसे भी भाई कम से कम पांच सौ डॉलर का तो फायदा हो ही जाएगा, तो बढ़िया बात है भाई। तो आज ना भाई मेरे पास हॉर्स खरीदने के पैसे तो आराम से होने वाले हैं। तो ऑलराइट गाइस मेरा चीज बनना तो शुरू हो चुका है, तो अब ऐसा करता हूँ एक सुअर को भी मैं मार देता हूँ। और कौन सा पिग है जिसने भाई फुल साइज पकड़ लिया है मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। मेरे ख्याल से भाई ये है पिग जिसने फुल साइज पकड़ा हुआ है और ये मेल पिग भी है भाई, ये तो बहुत ही ज्यादा बढ़िया बात है, क्योंकि मेल पिग का तो इतना ज्यादा काम नहीं होता। हमारे पास एक मेल पिग भी होगा ना तो भी भाई हमारी बाकी के पिग्स अब बच्चे दे देंगे। तो मेल पिग किधर है हमारा, यही है ना, तो ठीक है मैं इसको आज मार देता हूँ। और इससे ना मुझे ट्वेंटी फाइव से ऊपर ही भाई पीसेस मिलने वाले मीट के, तो ठीक है निकल भाई, इसका काम मैंने कर दिया। अब ऐसा करता हूँ बहुत सारे कूलर्स में लेके आ जाता हूँ और कूलर्स में भाई मैं इसका मीट भर के ले जाऊंगा और उसको बेच दूंगा। और मैंने ना सारे के सारे कूलर्स भाई यहाँ पे जमा करके रखे हुए हैं, तो पहले तो इन कूलर्स को मैं इसके अंदर रख देता हूँ कुछ ऐसे और कुछ ऐसे। और भाई मुझे ना सारे के सारे काम आज ही निपटाने पड़ेंगे, मतलब मैं ना अगले दिन का वेट नहीं कर सकता, क्योंकि भाई आज ही प्राइस डबल चल रहा है, अगले दिन पता नहीं कितना प्राइस चलेगा। और ये देखो भाई सारे के सारे मीट के पीसेस वो छट गए और एक दो तो बाहर भी जा चुके हैं, तो यहाँ से ठीक है यहाँ से स्टोर हो जाएगा। अब मैं इसमें सारे के सारे मीट पीसेस भर लेता हूँ। तो लड़के मैं जैसा कि आपको बोला था भाई ट्वेंटी मीट के पीसेस मिले हैं या फिर ट्वेंटी सिक्स भी मिलेंगे तो मेरे को पता नहीं। और यहाँ पे भी भाई मैंने लाइटें लगा रखी तो इनको भी मैं ऑन कर लेता हूँ क्योंकि बहुत ज्यादा अंधेरा हो चुका है। और ट्वेंटी फाइव भी मिले हैं, देखो एक मीट का पीस यहाँ पे पड़ा हुआ है तो मैं इसको भी पिक कर लेता हूँ और इस वाले कूलर को रख देता हूँ यहाँ पे। अब मैं देख लेता हूँ मेरा एक और कोई मेल पिग है जिसको मैं शहीद करके उसका मीट बेच दूं, क्योंकि भाई आज पैसा मुझे चाहिए बहुत ज्यादा। और ये भी मेल पिग है, नहीं नहीं ये तो फीमेल पिग है भाई, फीमेल पिग ऊपर से भाई मुझे प्रेग्नेंट भी लग रही है। और ये वाले पिग्स तो भाई सारे के सारे छोटे हैं, बस ये थोड़ा सा बड़ा लग रहा है तो मैं ठीक है इसको भी मार देता हूँ, क्योंकि ये भी मुझे आई थिंक ट्वेंटी के आसपास पीसेस दे देगा, जो कि ठीक ठाक है। मतलब हमारे पास इतने पीसेस तो हो जाएंगे कि हमको कम से कम एक हजार डॉलर तो मिल ही जाए भाई, फिर तो भाई बहुत ही ज्यादा बढ़िया हो जाएगा। फिर तो हमेशा टेंशन लेने की जरूरत नहीं पैसे की, और शायद हम वुड भी खरीद पाएंगे फिर अपने लिए, मतलब वुडन प्लैंक्स खरीद पाएंगे। जरूरत पड़ी तो ही मैं खरीदूंगा वुडन प्लैंक्स, वरना भाई मेरे पास ना इतनी वुड पड़ी हुई है मैं खुद से बना लूंगा। और भाई ये वाला पिग ना मैंने गलती मार दिया था, इससे ना मुझे सिर्फ सत्रह ही पीसेस मिले हैं, क्योंकि एक पीस तो मेरे ऑलरेडी इस वाले कूलर में था ही। और ये देखो भाई इसने ना छोटे छोटे बच्चे भी दे दिए पिक्स के, तो ठीक है ये जल्दी से बड़े हो जाएंगे ना तो हम इनको भी मार के बेच देंगे। फिलहाल तो अपने कूलर्स को मैं यहाँ रख देता हूँ। और अंधेरा देखो भाई कितना ज्यादा हो चुका है, मतलब भाई ये जंगल के बीचों बीच है ना, अगर लाइट वाइट ऑन नहीं होना तो भाई इतना ज्यादा अंधेरा हो जाता है कि भाई बिल्कुल सामने खड़ा बंदा भी नहीं दिखाई देगा। फिलहाल तो भाई मैं अपनी यूटीवी उठाता हूँ और मेरे चीज भाई कितना बन गए होंगे एक बार मैं देख लेता हूँ, क्योंकि चीज भी बन जाएंगे तो भाई ज्यादा प्रॉफिट होएगा। खाली पोर्क पोर्क बेचूंगा तो भाई thirty five thirty five thirty five, ये क्या है फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव और ये क्या है भाई फोर्टी वन। नहीं यार मैं इतना वेट नहीं कर सकता, क्योंकि अगर भाई वो प्राइस चला गया ना अगले दिन होते ही तो गड़बड़ हो जाएगी। या फिर मैं ऐसा करता हूँ दस बजे तक का मैं वेट कर लेता हूँ, क्योंकि दस बजे तक तो भाई वो प्राइस रहेगा ही, बारह बजने के बाद शायद वो प्राइस चला जाएगा। और जो दो मिनट का टाइम मिलेगा ना मुझे दस से बारह के बीच में भाई, उसमें तो मैं चीज बेच के आ जाऊंगा। तो ठीक है मैं ऐसा करता हूँ अपने कूलर्स को तो अपनी गाड़ी में लगा देता हूँ और चीज के बनने का थोड़ी देर वेट कर ही लेता हूँ। और ये देखो एक मीट का पीस भाई इधर भी आ गया था छट के, मतलब भाई ट्वेंटी सिक्स पीसेस दिए थे उस वाले पिग ने, मतलब भाई वो अपने फुल साइज पे था, जो कि बढ़िया बात है। और मेरे कूलर्स कहाँ भाई, मैं कूलर्स में रख देता हूँ, इधर उधर क्यों लेके जा रहा हूँ इसको, तो इस वाले कूलर में आ जाएगा। तो इसी के साथ भाई मैंने अपने कूलर्स को भी जमा दिया है। और जब तक चीज बन रहे हैं ना भाई, मैं ऐसा करता हूँ अपने जो पाइनएप्पल्स वगैरह या फिर तरबूज वगैरह है ना, उनको भी अपनी इस गाड़ी में लोड कर देता हूँ, क्योंकि उनको भी बेच के भाई लगभग सौ डॉलर के आसपास तो मुझे मिल ही जाएंगे। और आज के दिन भाई मुझे पचास डॉलर भी मेरे लिए बहुत ज्यादा बड़ी रकम है, तो भाई मुझे अपना एक भी डॉलर वेस्ट नहीं करना। और इस वाले कूलर में तो भाई क्या रखा हुआ है, इसके अंदर सीड्स वगैरह रखे हुए हैं ना, तो ठीक है इन सीड्स को मैं आज निकाल के रख देता हूँ बाहर। और पाइनएप्पल को भरने में ना इस वाले कूलर का मैं यूज करने वाला हूँ, तो ठीक है सारे के सारे सीड्स मैंने रख दिए बाहर। और पाइनएप्पल कूलर में आ जाएंगे ना, हाँ भाई कूलर में आ रहे हैं, तो ठीक है इनको लोड करना अब ज्यादा आसान हो जाएगा। तो ये वाला पाइनएप्पल भी आ चुका है। ओ शिट भाई ये क्या कर दिया मैंने, तू भी जा इसके अंदर। ऑल राइट अब मैं इस वाले कूलर को रख देता हूँ कुछ ऐसे। और ये हमारी जो यूटीवी है ना भाई, ऐसे काम में ना बहुत ही ज्यादा बढ़िया रहती है। और ये वाला मीट के पीसेस भी भाई मैं ऐसा करता हूँ कूलर में ही डाल देता हूँ, क्योंकि भाई अगर हम हर काम में अगर बड़ी गाड़ी का यूज करेंगे ना तो फिर सही नहीं रहता है, क्योंकि बड़ी गाड़ी को भाई मोड़ने में थोड़ी दिक्कत आती है, ऊपर से भाई वो फ्यूल भी ज्यादा कंज्यूम करती है और फ्यूल का भी हमें ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि हम ना अभी हर चीज खरीद रहे हैं। आगे चल के ना हमारे पास इतना पैसा हो जाएगा कि हमें भाई फ्यूल की टेंशन नहीं है, तब शायद हम मन चाहे अपनी गाड़ी चला लेंगे। और ये देखो भाई आसमान भाई मैंने बहुत ही ज्यादा टाइम बाद गौर किया, क्योंकि हम ना आठ बजे सो जाते थे और दस बज चुके ना भाई। ओ भाई मैंने तो टाइम का ध्यान ही नहीं दिया। और आसमान देखो भाई, सितारे कितना ज्यादा बढ़िया मौसम हो रखा है। फिलहाल तो भाई मेरे चीज पे भी मैं नजर मार लेता हूँ। और ये I think cook नहीं हुआ भाई, सिक्सटी वन परसेंट हुए यार। मेरा ऑफर चला जाएगा भाई, मेरा ऑफर चला जाएगा, मैं बर्बाद हो जाऊंगा, कोई फायदा नहीं है। तो जल्दी से मैं अपनी गाड़ी को लेके चलता हूँ उस बर्गर शॉप पे। और फिलहाल तो जितने भी आइटम्स है ना मैं इन्हीं को बेचने वाला हूँ। और मेरी गाड़ी के अंदर भी फ्यूल भी अच्छा खासा है, तो टेंशन की बात नहीं है। और गाड़ी की आवाज से ना भाई हमारी एक गाय भी जाग गई थी। ठीक है भाई, हमने उसकी नींद खराब कर दी तो गलत बात है, तो मुझे गाड़ी थोड़ी धीरे चलानी चाहिए थी। और सामने ये देखो भाई हिरन भी है, लेकिन अभी मैं इसको मारने बैठ गया ना तो भाई मेरा काफी ज्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा और मेरा ऑफर भी जा सकता भाई बारह बजते ही, तो मुझे रिस्क नहीं लेना। फिलहाल तो बर्गर शॉप ज्यादा दूर नहीं है और मेरे पास ना सिर्फ डेढ़ मिनट का ही टाइम है, लेकिन डेढ़ मिनट तो भाई बहुत ज्यादा, मैं सिर्फ बीस सेकंड में अपनी गाड़ी को वहां पहुंचा सकता हूँ। बीस भी नहीं भाई, सिर्फ पंद्रह सेकंड में, क्योंकि बर्गर शॉप ना बहुत ज्यादा पास में ही है हमारे। और आज ना भाई चांदनी रात भी है, तो हमें रात में भी काम करने में दिक्कत नहीं आ रही है। और बर्गर शॉप आ चुका है। और रुक रुक, पूरी गाड़ी को ना मुझे ढंग से लगाना पड़ता है, वरना भाई एक दो आइटम रह जाते हैं। और आज देखो भाई पोर्क का, मीट बॉल का, चीज का प्राइस चल रहा है डबल। तो पोर्क तो हमारे पास अच्छा खासा है, और मेरे को ये देखो भाई तीन हजार डॉलर मिल रहे हैं ऑलमोस्ट, तो मैं इसको बेच देता हूँ। और मेरे पास साढ़े आठ हजार डॉलर हो चुके हैं। तो ठीक है भाई आज का काम तो हो गया, चीज वगैरह हम बेच लेंगे भाई बाद में, या फिर ये प्राइस कब तक चलने वाला मेरे को पता नहीं है भाई। एक तो मैं यार क्या करूँ, चीज बन जाए उसके बाद भाई उनको बेच के देखूं या फिर नहीं देखूं, क्योंकि चीज भी थोड़ी बहुत देर में शायद बनने ही वाले हैं। ठीक है, अब मैं इतना ज्यादा लोड नहीं ले रहा। मेरा ना भाई आठ हजार का टारगेट था और मेरे पास ना ऑलरेडी साढ़े आठ हजार डॉलर हो चुके हैं। तो अगर हम पांच हजार का भी हॉर्स लगा के चलें कि भाई अगर हम पांच हजार या छह हजार तक का हॉर्स ले आएंगे, फिर भी हमारे पास ना थोड़े बहुत पैसे बच जाएंगे। तो ठीक है भाई, अभी तो बहुत ज्यादा रात हो चुकी है, तो आज के दिन तो मैं अपने टेंट में ही सो जाता हूँ। और गुड मॉर्निंग गाइस, अगला दिन हो चुका है। आज प्यारी प्यारी सी सुबह है और हमारे रैंच के लिए बहुत ही शुभ घड़ी आ चुकी है, क्योंकि आज ना भाई हम अपने लिए एक हॉर्स खरीद के लेके आने वाले हैं। मतलब भाई हमारे इस रैंच में चार चांद लगा देगा वो हॉर्स आके। और मेरा सबसे ज्यादा टारगेट रहेगा कि भाई मैं व्हाइट हॉर्स खरीदूं या फिर ब्लैक हॉर्स खरीदूं। वो तो भाई अब उसकी प्राइस पे डिपेंड करेगा, क्योंकि हमारे पास पैसा भी इतना ज्यादा है नहीं कि हम अपना मन चाहा घोड़ा खरीद लें। और घोड़ा खरीदने के लिए बस मुझे कुछ नहीं करना भाई, मुझे यहाँ से ट्रेवल करना है। ये क्या भाई सेव गेम है क्या? ये नहीं नहीं, ये तो सेव गेम है। इधर मुझे ट्रेवल करना है विलियम्स लाइव स्टॉक ऑक्शन। और जैसे मैं ई दबाऊंगा ना पचास डॉलर की टिकट भी है। अबे भाई ये तो दिक्कत वाली बात है। और मैं ना भाई ऑक्शन में आ चुका हूँ और सामने भाई ये देखो कितना ज्यादा सही लग रहा है भाई घोड़ा। मैं तो भाई बोल क्या रहा है ये, कितनी स्पीड से बोल रहा हूँ। ये देखो इसकी बेड भी बढ़ती जा रही है भाई। ठीक है ठीक है ठीक है, इसको मैं स्किप कर देता हूँ। वो बिक गया भाई, वो घोड़ा बिक गया। और ये मेरी औकात के बाहर घोड़ा आ गया भाई एटी सेवन हंड्रेड का इतना मेरे पास। ओ व्हाइट घोड़ा आ गया भाई। ठीक है, इस पर बिड करना शुरू कर देता हूँ मैं बिना किसी सोचे। और कितना ज्यादा सही लग रहा है भाई, व्हाइट कलर का, ब्लैक इसके बाल है। और मेरे पास साढ़े आठ हजार। ओ तेरी, ओ तेरी भाई, ओ तेरी, मैंने अड़सठ सौ का शायद ये घोड़ा खरीद लिया। और ये व्हाइट कलर का भाई बहुत ही ज्यादा बढ़िया लग रहा है। इसकी आंखें देखो भाई कैसे, अबे भाई जिंदा है या फिर मर्दा है ये घोड़ा? कुछ ज्यादा ही हॉन्टेड सा लग रहा है। और यार भाई मैंने व्हाइट कलर देखा सर, मैंने स्पेक्स तो देखे ही नहीं। एक बार मैं देख लेता हूँ कैसे स्पेक्स देखते हैं भाई इसके, मेरे को कोई आइडिया नहीं है। एक बार मैं इसको चला के देख लेता हूँ, ये चलता तो बढ़िया है भाई। मुझे इसकी हैंडलिंग या फिर स्टेमिना वगैरह भी देख के लेना चाहिए था, और फिर मैंने भाई सिर्फ प्राइस देख के ले लिया। जब मैं एडिट करने बैठूंगा ना इस वीडियो को तब भाई देखूंगा इसकी क्या खूबियाँ हैं। और भाई मैंने सिर्फ रंग देख के इसको ले लिया, इसकी क्वालिटी इसको नहीं देखा। ओ तेरी, ओ भाई क्या जंप लगा रहा है यार ये। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, ओ भाई मजा ही आ गया। एक बार ऐसा करता हूँ अपनी इस मशीन को कूद के देखता हूँ, और इसकी हैंडलिंग वगैरह तो भाई बहुत ही ज्यादा सही है। मुझे ऐसा लग रहा है भाई मैंने ना बहुत ही हेल्दी घोड़ा ले लिया भाई, इसके अंदर ना बहुत ज्यादा पावर है। अपने बारना उसके अंदर, ओ भाई बारना उसके अंदर भी कूद के चला गया यार, क्या सही है भाई। ऐसा कहता हूँ बैल भाई बहुत ज्यादा घमंड से मैं रहता है, अपना ईगो दिखाता है कि बैल है। अब उसके बैल को ना एक बार नाक के जाता हूँ, अरे ले बैल के बच्चे, अब बोल रहा भाई वो भाई मुंह छुपा लिया गाय के पीछे उसने। तो ठीक है इसको अकेला छोड़ देते हैं, इसकी बेइज्जती हमने बहुत कर दी। अब वो भाई कूदना बाहर, क्या हो गया, थक गया। ओ भाई घोड़ा थक गया, शिट घोड़ा थक गया भाई, अब कूद नहीं रहा बेचारा। इसका स्टेमिना ना थोड़ा कम है, एक बार मैं ट्राई करता हूँ फिर से। ओ कूद गया कूद गया कूद गया, लेकिन थोड़ा स्लो हो चुका है ये, इसका स्टेमिना थोड़ा कम है क्या फिर कोई दिक्कत हो गई थी भाई, मेरे को कोई आइडिया नहीं है। एक बार मैं इसको फुल स्पीड में दौड़ा के देखता हूँ, वो भाई क्या मस्त दौड़ रहा है, तो मजा आ रहा है इसको देख के। तो ठीक है भाई हमने अपने घोड़े के साथ काफी ज्यादा मस्ती कर ली, और आज के दिन ऐसा करता हूँ अपने घोड़े को ना बैल के साथ ही रख देता हूँ, क्योंकि बैल को भी भाई कंपटीशन मिलना चाहिए कि भाई वो अकेला बॉस नहीं है हमारे इस रेंच का, एक घोड़ा भी आ चुका है। घोड़े में वैसे पावर तो नहीं होगी बैल के बराबर, लेकिन भाई ये फुर्तीला इतना ज्यादा है ना, बैल के अंदर लात मार के भाग जाएगा, बैल इसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा फिलहाल। तो ठीक है भाई मैंने घोड़ा, ओ मेरा घोड़ा कहाँ गया, अंदर चला गया क्या कुछ खाने पीने के लिए? ओ अंदर चला गया भाई। ये देखो दूर से भी कितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है भाई, मुझे तो प्यार हो गया इस घोड़े से। अब ऐसे करता हूँ भाई इसके लिए ना मस्त सा ट्रेनिंग यार्ड बना देता हूँ, और उसके लिए ना भाई मैं बिल्कुल क्लियर इलाका करने वाला हूँ सबसे पहले तो, क्योंकि भाई यहाँ पे देखो बहुत सारी चीजें पड़ी हुई है। तो सबसे पहले तो मैं इनको क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि इनसे ना भाई मेरा काफी ज्यादा स्पेस घिर रहा है, ऊपर से ये ऐसे पड़ी हुई है ना भाई तो थोड़ा अच्छा भी नहीं लग रहा। ये मेरी मशीन है भाई, क्योंकि आज इनका भी काम पड़ने वाला है भाई, मुझे बहुत सारी लकड़ियां बनानी है ना, प्लैंक्स बनाने। मुझे एक बार मैं ऐसा करता हूँ प्राइस भी देख लेता हूँ मेरे पास कितना पैसा बचा है। मेरे पास अभी भी आ, कितना भाई टोटल है चौदह सौ सत्तर डॉलर बचे हैं मेरे पास। तो ठीक है मैं ऐसा करूंगा भाई बोर्ड मैं खरीद के ले ही आऊंगा यार, क्योंकि अब मेरा मन नहीं कर रहा भाई, मेरा मन कर रहा अब घोड़े को चलाने का। तो जल्दी से ना भाई मैं इसका ट्रेनिंग यार्ड बना के घोड़े को चलाने वाला हूँ। तो भाई ठीक है ट्रेनिंग यार्ड तो मैंने बना दूंगा, और भाई एक बार प्रॉपर मैं देख लेता हूँ। और इसका गेट तो भाई मैं इधर ही करने वाला हूँ, क्योंकि मेरे रेंच के सामने रहेगा तो ठीक रहेगा। और इसको ना थोड़ा मैं और ज्यादा पीछे ले जाके बनाने वाला हूँ, इधर बिल्कुल अलग। ठीक है इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, और एक बार मैं देख लेता हूँ यहाँ पे कैसा लग रहा है ये। भाई यहाँ पे बिल्कुल सही लगाया मैंने भाई, गलती से एक बार में इतनी परफेक्ट लोकेशन पे कैसे लगा दिया ये भाई, बिल्कुल सही लग रहा है। मतलब डिस्टेंस भी देखो काफी ज्यादा मैंने सही मेंटेन करी है, और बहुत ही ज्यादा सही लग रहा है। और इसके अंदर मुझे सौ वुड प्लैंक्स ला के लगाने हैं और चार मेटल ला के लगाने हैं। तो ठीक है आज मेरी यूटीवी का फिर से काम पड़ने वाला है, या फिर यूटीवी या फिर कोई दूसरी गाड़ी। मैं क्या करूँ भाई, यूटीवी का यूज करूँ या फिर ओ शिट, ओ नहीं नहीं यूटीवी का यूज नहीं करूंगा भाई, आज मैं करूंगा अपने दिमाग का यूज। आज मैं करूंगा अपने इस बड़े से ट्रक का यूज भाई। इस वाले ट्रक के होते हुए तो भाई हमारी कोई छोटी सी पिद्दी सी गाड़ी की जरूरत ही नहीं है। इस वाले ट्रक, अबे भाई ये कितना स्लो है, इसकी ज्यादा तारीफ कर दी मैंने, ये तो बहुत ही ज्यादा स्लो है भाई। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, इसको मैं यहीं खड़ा कर देता हूँ और इसके जो पीछे का बूट है ना इसको मैं खोल लेता हूँ और सारी की सारी मशीनें भाई इसके अंदर चली जाओ। तो मैं ना भाई कम से कम सौ प्लैंक्स बनाने एक बार में ही। तो मशीनें बोल रही होंगी अबे बच्चे तू सौ बोल रहा, हम तो हजार प्लैंक बना देंगे, बस हमारे अंदर फ्यूल भर दियो तू, हमें कोई टेंशन नहीं है, हम तो बना देंगे। और यहाँ पे देखो भाई बहुत सारे मैंने पेड़ काट के रखे हुए ना, तो ये भी क्लियर हो जाएंगे भाई। ठीक है, आज ना एक तीर से दो निशान होने वाले हैं। मेरे जितने भी भाई ऐसे पड़े हुए थे ना पेड़, इनका भी काम निपट जाएगा और मुझे ना भाई काफी सारे वुडन प्लैंक्स भी मिल जाएंगे। तो पहले तो भाई अपनी मशीनों को मैं ठीक से अरेंजमेंट में लगा देता हूँ, क्योंकि भाई मैं इनको ना साथ के साथ ही रखता हूँ, जिससे ना भाई मेरा एक सेकंड भी टाइम वेस्ट ना हो और जल्दी जल्दी ना मैं इसके अंदर वुड ला के डालता रहूँ, जिससे भाई मुझे स्पीड से प्लैंक्स मिलते रहे। तो पहली मशीन मैंने चालू कर दी, इसके अंदर लकड़ी जा। दूसरी वाली मशीन को भी मैं चालू कर देता हूँ, इसके अंदर भी लकड़ी जा। और तीसरी वाली मशीन के अंदर भी मैं लकड़ी डाल देता हूँ। ठीक है, ओह मैंने स्टार्ट ही नहीं किया भाई इसको, अब चली जाएगी शायद। हाँ ठीक है भाई, अब ये देखो कितनी ज्यादा स्पीड से प्लैंक्स बन रहे हैं। अब बस मुझे एक एक करके इनके अंदर लकड़ियां डाल ली हैं और ये ना भाई फटाफट से प्लैंक्स बना देंगी। ये देखो भाई एक बार भाई दो दो तीन तीन चार चार प्लैंक्स बन रहे हैं। तो सौ प्लैंक्स बनाना तो भाई बच्चों का काम है और मैं ना भाई सौ से ज्यादा ही बनाने वाला हूँ। मतलब जितनी भी यहाँ की वुड है ना वो सारी की सारी मैं क्लियर ही कर देता हूँ, क्योंकि भाई हम अपने घोड़े को चारों तरफ दौड़ाएंगे तो अगर हमारे घोड़े के पैर में चोट आ गई भाई इस लकड़ी में टकरा कर, तो ये बढ़िया बात रही है। तो भाई सारी की सारी लकड़ियां मैं यहाँ की क्लियर कर देता हूँ और इसमें ना भाई मुझे बहुत ज्यादा टाइम भी लगने वाला है, तो फटाफट से भाई सारे के सारे काम मैं निपटा लेता हूँ। तो ऑलरेडी गाइस मुझे ऐसा लगता है भाई मैंने काफी ज्यादा वुड बना लिया है, लेकिन अभी भी ये सौ लग रही है नहीं लग रही भाई मेरे को कोई पता नहीं है। एक बार मैं ऐसा करता हूँ स्टैक्स बना के देख लेता हूँ और आठ का एक स्टैक्स बनता है ना तो मेरे को ना उसी से आइडिया हो जाएगा। मेरे को लगभग तेरह स्टैक्स बनाने हैं और तेरह स्टैक्स से तो भाई आ, बन जाएंगे लगभग। कितने हो जाते हैं भाई तेरह इंटू एट करते तो भाई एक सौ चार प्लैंक्स हमारे पास हो जाएंगे और हमें सिर्फ सौ की जरूरत है। तो भाई तेरह स्टैक्स तो मुझे नहीं लगता भाई इनसे बनेंगे, तो मुझे भाई और भी ज्यादा वुड काटनी पड़ेगी। तो भाई मैंने सोचा था उतनी जल्दी तो ये काम नहीं होने वाला। और I think भाई मुझे मेरे पास पैसा भी है तो मुझे खरीद ही लेना चाहिए था। नहीं नहीं भाई गलत नहीं, खरीदेंगे नहीं, मेहनत करेंगे और खुद के प्लैंक्स बनाएंगे और उससे ना भाई अपने घोड़े के लिए मस्त सा ट्रेनिंग यार्ड बनाएंगे। ट्रेनिंग यार्ड क्या भाई घोड़े का घर ही बोल देते हैं, घोड़े का अस्तबल बनाएंगे भाई, उसमें घोड़ा मस्त हमारा रहा करेगा और खाने पीने की व्यवस्था भी भाई हम उसी के अंदर कर देंगे। तो फिलहाल तो कितने स्टैक्स बन चुके हैं, एक दो तीन चार पाँच छह और सातवें में एक कम है। तो भाई अभी भी मुझे बहुत ज्यादा बनाने हैं। तो ठीक है अपनी मशीनों को तो मैं यहाँ से ट्रांसफर करके यहाँ पे रख देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे ज्यादा झुंडा लकड़ियों का। और यहाँ पे भाई मैं वही काम शुरू कर देता हूँ फिर से प्लैंक्स बनाने का। तो ऑलरेडी गाइस मुझे बनाने थे तेरह स्टैक्स, तो मैंने बना लिए टोटल पंद्रह। एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह तो इधर पड़े, दो इधर पड़े, मतलब पंद्रह स्टैक्स मैंने बना लिए हैं। और इनसे तो भाई आराम से काम चल जाएगा। तो सबसे पहले तो ऐसा करता हूँ अपनी मशीनों को भाई अपने ट्रक में रख देता हूँ, क्योंकि इन्होंने भाई बहुत ही ज्यादा काम किया है और इन मशीनों को भी भाई अपने रेंच में मैं वापस लेके जाने ही वाला हूँ। तो ठीक है मशीनें तो मेरी आ गई, अब बारी है स्टैक्स की, तो इनको भी भाई एक एक करके अपने ट्रक में रख देता हूँ मैं। और ट्रक में तो भाई इतनी जगह है कि पूरा का पूरा जंगल काट के भी मैं अगर रख दूंगा ना तो भी कोई टेंशन नहीं है। तो इन तेरह या फिर पंद्रह स्टैक्स को रखने में तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं आने वाली। तो सारे के सारे स्टैक्स को मैं इसके अंदर जमा देता हूँ। तो ऑलरेडी गाइस भाई मैंने अपना ट्रक पूरा लोडेड कर दिया है और पीछे रखी है मशीन, आगे रखे हुए भाई मेरे स्टैक्स। तो ठीक है इनको, ओ ये क्या हो गया भाई, पलट कैसे गया ये?
क्या दिक्कत हो गई? ज्यादा लोड हो गया क्या इसमें? भाई इतना कमजोर तो नहीं होना। अबे ये क्या हो गया भाई, क्या गिलिच है यार? मैं तो भाई जैसे तैसे ट्रक को लेके आया था और ये देखो भाई, ये देखो क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है भाई, ऐसा लग रहा है इसके अंदर भूत आ गया, अपने आप ही घूमने लग रहा है यार। मैंने इतनी मेहनत करी है इसके अंदर, जैसे तैसे इसको लोड किया। अबे रुक जा भाई, रुक जा प्लीज, रुक जा यार, क्या हो गया तुझे? ओ तेरी उड़ गया, हवा में उड़ गया भाई, भूत आ गया इस गेम में यार। क्या ही गिलिच है भाई, मेरी पूरी की पूरी मेहनत घूमने लग रही है उस ट्रक के अंदर। भाई रुक जा यार, कितना वेट करूँ रुकने का इसके? भाई रुक ही नहीं रहा, इसकी तो बैटरी नहीं खत्म हो रही। रुक जा भाई मेरे भाई, रुक जा यार, कैसे कैसे करूँ? ओ तेरी मैं खुद घूमने लग गया इसके साथ। रुक जा, इसको पलट देता हूँ एक बार, क्या पता ठीक हो जाए। अबे भाई मैं तो अक्षय कुमार बन गया। रुक जा भाई, रुक जा। ओ शिट, पीछे वाला कैसे खुलेगा इसका? एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, रुक जाओ, खुल जा, खुल जा, खुल जा। और इसके अंदर से मैं लकड़ी, अबे यार लकड़ियाँ निकालना शुरू कर देता हूँ बाहर, क्या पता काम चल जाए। ओह बड़े स्टैक्स निकल रहे हैं, ठीक है, स्टैक्स में दो तीन चार स्टैक्स मैंने बाहर फेंक दिए, लेकिन अभी भी कोई असर नहीं हो रहा। ठीक है, मैंने तो भाई इसका दरवाजा खोल दिया और इसने ना मुझे बहुत ही दूर फेंक दिया। अबे यार मेरी सारी की सारी मेहनत बर्बाद मत कर भाई। इस ट्रक को तो मैं उड़ा दूं क्या भाई, इसको बम लगा के? बम का सिस्टम नहीं है क्या इस गेम में? जैसे तैसे भाई मेरे स्टैक्स हाथ में आ रहे हैं तो मैं निकालता जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे स्टैक्स से मतलब है, तू तो घूमता रहा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा करता भाई मैं गेम सेव करके ना गेम ही रीस्टार्ट कर लेता हूँ और उससे शायद ये ट्रक बंद हो जाएगा, वरना भाई ये तो बहुत ही ज्यादा टाइम खाने वाला मेरा। और पता नहीं भाई कितना बेकार सा ही गिलिच है। शुरू में थोड़ा अच्छा सा लगा था कि भाई घूमने लग गया, हंसी सी आई थी, लेकिन अब मुझे ना बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है इसके ऊपर, क्योंकि भाई हमारा जो घोड़ा है वो हमारे बारन हाउस के अंदर रह रहा है और उसके साथ कोई हमारे बाकी के जानवर अगर झगड़ा कर देंगे ना तो दिक्कत हो जाएगी। तो मैं जल्दी से गेम रिस्टार्ट करके आया।
A few moments later.
तो लट गई, मैंने गेम फिर से चालू कर लिया और भाई गेम रीस्टार्ट करने से एक ही दिक्कत है, मैंने जितनी भी लाइटें वगैरह ऑन करी होंगी ना अपने रेंच की या फिर अपने घर की, वो सारी की सारी बंद हो जाती है, मुझे फिर से वो चालू करनी पड़ेंगी। लेकिन ठीक है, उनको तो मैं चालू कर लूंगा। लेकिन भाई सबसे बड़ी दिक्कत तो हमारी जो ट्रक की थी ना वो सॉल्व हो चुकी है, मतलब हमारा जो ट्रक है ना भाई वो घूमना बंद हो चुका है। और मैं ना इसके अंदर फिर से बैठ के भाई कोई भी रिस्क नहीं लेने वाला, मैं सारा का सारा सामान इसके अंदर से निकालने वाला। और ये देखो भाई ट्रक मेरा यहाँ खड़ा हुआ है, सामान ना भाई इसके बाहर पड़ा हुआ है। ठीक है, मैं एक एक करके सारा का सारा सामान यहाँ से ले लेता हूँ। और ये देखो मेरी मेरी मशीन है। और ये ट्रक पे भाई मुझे इतनी ज्यादा गुस्सा आ रही है क्या बताऊँ, इतने मन से भाई मैंने इस ट्रक को खरीदा था और आज भाई इसने ना अपनी औकात दिखा दी, सही बताऊँ तो। फिलहाल तो मैं ऐसा करता हूँ इस वाले ट्रक को, ठीक है चल रहा है ना, ओ भाई चल रहा है चल रहा है चल रहा है। तो इस वाले ट्रक से तो मुझे मतलब ही नहीं है, इस वाले ट्रक का मैं बस एक ही यूज लेने वाला हूँ। मैंने इसके अंदर बस अपने एनिमल्स को भर के लेके आया करूंगा। फिलहाल भाई अपने ट्रक को यही खड़ी कर देता हूँ, ठीक है तू यही जा, भाग जा यहाँ से। और जो मेरी बड़ी वाली ट्रॉली है ना भाई, जो कि घर के साइड में खड़ी हुई है भाई, मेरा ना उस टाइम पे इसका ख्याल ही आया था ट्रॉली का, क्योंकि वो ना भाई ऐसे छुप के खड़ी हुई है बिल्कुल इधर। अगर मुझे शुरू में ही ख्याल आ जाता ना कि मेरे पास ट्रॉली भी है तो भाई मैं ट्रक को लेके नहीं जाता। तो अभी तो चलो कोई नहीं, जो हो गया सो हो गया। फिलहाल तो अपनी इस बड़ी वाली ट्रॉली को मैं अटैच कर लेता हूँ अपनी इस यूटीवी के अंदर। अब देखो भाई ये कितना ज्यादा बढ़िया काम करती है और हिलती डुलती भी नहीं है भाई, इतनी मस्त स्मूथ जाती है। ट्रक तो थकेला निकला भाई, बेकार निकला ट्रक। और इधर भी स्टैक्स वगैरह पड़े हुए भाई, इनका भी मैं यूज करूँ क्या? नहीं नहीं, अभी तो मेरे पास ऑलरेडी बहुत सारे स्टैक्स बने हुए हैं। तो सबसे पहले तो भाई मैं इन्हीं को लोड करके लेके आने वाला हूँ। और भाई ये पंद्रह स्टैक्स हैं या फिर इधर उधर फेंक दी भाई मेरे ट्रक ने, मेरे को कुछ पता नहीं है। तो जितने भी है भाई सारे के सारे मैं लोड करने वाला हूँ। और इसके अंदर सामान भाई ऐसे ही बिखरा पड़ा है, तो मुझे ये सारा का सारा सिस्टमेटिक लगाना पड़ेगा, जिसको मैं लगा देता हूँ। और ये वाला स्टैक्स भी आ जाएगा इसके साइड में।
ऐसे, ठीक है भाई। अब देखता हूँ मेरे कितने सारे स्टैक्स बाकी है अभी भी। चल ठीक है भाई, ठीक है, नहीं फेंके, इधर उधर ही पड़े हुए हैं, तो मैं इनको एक एक करके सबको लोड कर लेता हूँ अपनी गाड़ी के अंदर। तो ऑलरेडी मैंने ऑलमोस्ट सारे के सारे स्टैक्स इसमें भर दिए, लेकिन भाई मेरी ना एक मशीन मुझे नहीं मिल रही। मतलब मेरे पास तीन मशीनें थी वुड कटर और मुझे सिर्फ दो ही मिली है, एक और दो। भाई एक मेरी मशीन जो थी शायद तो ट्रक के अंदर तो नहीं थी, क्योंकि मैं ट्रक देखा था भाई पूरा का पूरा खाली था, और या फिर भाई जो घूमने लग रहा था ना जोर जोर से जोर जोर से, भाई उसने कहीं दूर उछटा के उनको फेंक दिया। मतलब भाई एक मशीन का नुकसान हो गया। एक मशीन आई थिंक कितने डॉलर की थी, ढाई सौ डॉलर की आती है शायद, और मेरे को पता भी नहीं भाई अगर वो इंपोर्टेड वाली अगर चली गई होगी ना, जो कि भाई साढ़े सात सौ डॉलर की आती है, तो भाई बहुत ही ज्यादा नुकसान हो गया होगा मेरा। या फिर भाई ऐसा करूंगा मैं जंगल के अंदर सर्च अभियान चला दूंगा, क्या पता मुझे वो मिल जाए। फिलहाल तो भाई अपने इसको नीचे कर लेता हूँ, ठीक है, और जल्दी जल्दी ना भाई इसके अंदर वुड डालना शुरू कर देता हूँ। और इसके अंदर भाई सौ वुड आएगी ना, तो सौ से तो मेरे पास ज्यादा ही है, तो टेंशन की कोई बात नहीं है। तो इसी के साथ भाई हमारी वुड का तो काम हो चुका है। अब बारी है मेटल्स की, और मेटल्स इसके अंदर लगेंगे सिर्फ और सिर्फ चार। और ये देखो भाई बन के तैयार हो चुका है, और कितना ज्यादा प्यारा लग रहा है भाई, कितना ज्यादा प्यारा लग रहा है। एक बार मैं इसके दरवाजे खोल के देख लेता हूँ। और इसके अंदर ना भाई घोड़े को कुदाने के लिए भी बने हुए हैं, मतलब इसके अंदर हम उसकी प्रॉपर ट्रेनिंग करवा सकते हैं। और जो इसकी दीवार है ना भाई, उसको वो टाप के जा नहीं सकता, मतलब ये बहुत ही ज्यादा ऊंची है तो उसको भागने की दिक्कत नहीं है। पहले तो भाई ये गाड़ी मैं हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है, इसको हटा देता हूँ मैं। बाकी तो अगर मैं इसको अपनी वुड फेंसिंग के अंदर रखूंगा ना, जो कि मैंने बाहर ना उसके बाहर लगाई हुई है, तो इसको तो भाई कूद के निकल जाएगा। लेकिन भाई जो हमारा ट्रेनिंग यार्ड है ना, उसको वो कूद नहीं पाएगा। और घोड़ा हमारा इसी के अंदर है भाई, इसी के अंदर है। मैं तो डर गया था भाई कहीं भाग तो नहीं गया सांड वाण से लड़के। फिलहाल तो भाई जितनी भी लाइट है जो कि ऑफ हो गई थी हमारे गेम रिस्टार्ट की वजह से, मैं उनको ऑन कर लेता हूँ। और एक बार ना इनके फूड पे भी नजर मार लेता हूँ। और ये देखो घोड़े को क्या हो गया भाई, भागने लग गया मुझे देख के। और रुक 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 घोड़े रुक भाई, खरीदा तुझे मैंने पैसा देके, मालिक हूँ मैं तेरा। और कूद जा, अबे कूदना क्या कर दिया, क्या कर रहा है? अच्छा अच्छा ठीक है, मुझे थोड़ा सा रनअप लेके आना पड़ेगा भाई। इसकी आंखों को देख के तो मुझे डर लग रहा है भाई, कैसी खतरनाक ही आंखें इसकी येलो कलर की। और कूद जा, ओ भाई कूद गया। अबे यार इस घोड़े का मुझे नाम भी तो रखना है भाई, मैंने भाई इस घोड़े का अपने नाम नहीं रखा। और वैसे घोड़े का कोई फायदा तो है नहीं शायद घोड़े से। ओ भाई हम अगर एक घोड़ी ले आए और बच्चे, ओ भाई घोड़ा हम बेच भी सकते हो भाई, घोड़े से तो बहुत तगड़ा प्रॉफिट हो जाएगा। और ये देखो भाई इस घोड़े का नाम मैं रख देता हूँ बादल। भाई घोड़े का नाम बादल कितना ज्यादा अच्छा लग रहा है, क्योंकि इसका ना बादल जैसा व्हाइट व्हाइट कलर भी है। और ये भाई क्या ही दौड़ रहा है भाई, हवा से बातें कर रहा है यार, ये तो बहुत ही ज्यादा औसम है। एक बार ऐसा करता हूँ इनके ऊपर कूदा के उतरी, ये तो उसको भी कूद गया भाई। घोड़ा है क्या है ये, बहुत ही ज्यादा स्पीड है भाई इसकी तो। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, इसको कूद के उतरी, ओ भाई मस्त है मस्त है, इसकी ट्रेनिंग करा देता हूँ प्रॉपर। कूद जा, ओ भाई मजा आ रहा मजा आ रहा मजा आ रहा है यार। रुक जा भाई रुक जा, इसके अंदर तो तुझे हम जिंदगी भर ही दौड़ाएंगे। पहले ऐसा करता हूँ एक बार पहाड़ों की तरफ इसको लेके चलता हूँ मैं, और पहाड़ों पे एक बार देखता हूँ कि ये चढ़ेगा या फिर नहीं चढ़ेगा। ये देखो भाई हमारा ग्रीन हाउस, ओ ओ भाई मेरे माथे की लाइट जल रही है, मुझे लगा भाई घोड़े की आंखें जलने लग गई। और पहाड़ पे चढ़ जाएगा कि भाई हमारा ये भाई हंटिंग करने के लिए बेस्ट है। मतलब मुझे जब भी हंटिंग पे जाना होगा ना तो मेरी गाड़ी घुस नहीं पाती। और ये क्या है, ओ मेरी बकरी ये कहाँ गई थी भाई निकल के, वो मर गई, शहीद हो गई भाई। इसको मैं सलामी दे देता हूँ, लेकिन वो मेरा घोड़ा भाग रहा है, रुक रुक रुक, नहीं सलामी दे रहा मैं बकरी को। और ये उल्टा बैठ गया घोड़े पे, अबे घोड़े पे गधा उल्टा बैठ गया। <laughs> अबे क्या ही है ये, घोड़े पे उल्टा बैठ गया भाई, कैसा बेवकूफ इंसान है। रुक रुक उतर उतर पहले घोड़े से उतर, तू इधर नहीं उतरेगा, यहाँ उतर जा उतर जा। अबे यार फिर से कोई ग्लिच हो गया क्या, उतर ही नहीं रहा ये घोड़े से। रुक जा रुक जा रुक जा, उतर भाई उतर उतर जा यार, घोड़े से उतर जा भाई मेरे।
ठीक है, उतर गया उतर गया उतर गया। अब ढंग से बैठ इसके ऊपर, गधों की तरह मत बैठ, घोड़ा है वो, रेसिंग घोड़ा है वो, गधों की तरह बैठ रहा है उस पर जब से। ठीक है भाई, ये देखो हमारा जनरल स्टोर। तो ठीक है, जनरल स्टोर वाली मैडम के आगे थोड़ा सा स्वैग जमा के आ जाते हैं, क्योंकि वो भी सोचे कि भाई हमेशा गाड़ी से आता था, यूटीवी से पुरानी चीजें, और अब भाई घोड़े से चलते हैं। और देखो मैडम पे सीटी मार दूंगा यहीं से, भाई सीटी वीटी नहीं मारता कि घोड़ा ये। ओ भाई उसने खिड़की से ही देख लिया है और देख के इंप्रेस तो हो ही गई होगी हमारे इस फार्मर से। फिलहाल तो अपने रेंच में हम वापस से लौट जाते हैं, क्योंकि मुझे ना भाई थोड़े से काम और करना है अपने इस घोड़े के ट्रेनिंग यार्ड के अंदर। मतलब इसके जो फूड वगैरह का भी मुझे शायद ख्याल रखना पड़ेगा। और जो भाई मेरी विंड मिल और ऑटोमेटिक फीडर है ना, उसकी तो रेंज नहीं होगी भाई यहाँ तक, तो वो तो शायद ऑटोमेटिक फिल नहीं कर पाएगा भाई हमारे इस घोड़े के लिए खाने को। फिलहाल तो भाई अपने घोड़े से मैं उतर जाता हूँ और इसको थोड़ा बहुत टहलने के लिए ही छोड़ देता हूँ। और ये भाई खाता क्या है मेरे को एक तो पता भी नहीं है, तो इसके लिए मुझे फूड खरीद के लाना पड़ेगा या फिर मेरे को कुछ नहीं पता भाई, कुछ नहीं पता ये खाता क्या है। लेकिन ठीक है भाई, मैं रिस्क नहीं लेना चाहता, मैं एक इसके लिए ना फीडर बना ही देता हूँ, क्योंकि भाई अगर ये मरमरा गया ना तो भाई मेरे साढ़े छह सात हजार डॉलर का चूना लग जाएगा। और ये है ना फीडर इसका, तो ठीक है इसको मैं किधर लगाऊं इसको भाई। एक तो यार ये हमारे इस ट्रेनिंग यार्ड की ना लोकेशन खराब कर देगा, तो मैं इसको ना बिल्कुल शुरुआत में ही लगा देता हूँ, जिससे ना इस पर ध्यान इतना जाएगा नहीं, क्योंकि शुरुआत वाले गेट पे तो इतना ध्यान जाता है क्या भाई, जाता है क्या, क्या करूँ भाई, मैं इसको इधर लगा देता हूँ। ठीक है, इधर किसी का ध्यान नहीं जाएगा इसके ऊपर। इसको मैं लगा देता हूँ कुछ ऐसे ऐसे थोड़ा सा रोटेट करके, ठीक है इसको मैं यहाँ लगा देता हूँ। और एक ही लगाने वाला हूँ भाई, एक से ही काम चल जाएगा शायद, क्योंकि घोड़ा भाई तो कितना क्या ही खाएगा भाई घोड़ा। दूसरा मैं लगाने वाला हूँ वाटर वॉल, तो वो वाटर वॉल भी मैं ऐसा करूंगा इसके साइड में लगा देता हूँ यहाँ पे, यही खा लिया करेगा, यही पानी पी लिया करेगा। अगर वो चारा खाए या फिर ना खाए, लेकिन पानी तो उसको पीना ही पड़ेगा। और इसके अंदर भाई कितने वुडन प्लैंक्स ला के लगाने एक बार मैं देख लेता हूँ। इसके अंदर सोलह, इसके अंदर भी सोलह। अबे यार सोलह सोलह वुडन प्लैंक्स का और मेरे को झंझट है भाई, टेंशन वाली बात है। फिलहाल तो मेरे पास इतने वुडन प्लैंक्स है भी, चलो कोई नहीं भाई, वो तो हम थोड़े बहुत वुडन प्लैंक्स तो खरीद के भी ला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा करता हूँ ये वाले वुडन प्लैंक्स भी इसमें डाल देता हूँ। अब ऐसा करता हूँ अपने यूटीवी को लेकर चलता हूँ जनरल स्टोर। और ये देखो यहाँ पे भी स्टैक्स पड़े हुए हैं, तो ठीक है एक मेरा फूड बार तो बन ही जाएगा घोड़े का, इसको मैं यहीं पर भटक देता हूँ। और अपनी मैं क्या बोल रहा था, अपनी यूटीवी को लेकर चलते हैं जनरल स्टोर, वहां से ना अपने घोड़े के लिए थोड़ा बहुत चारा खरीद के ले आते हैं। और गाड़ी को तो मैं यहीं खड़ी कर देता हूँ। और देखो भाई हमारे घर के अंदर अंधेरा देखना भाई कितना ज्यादा अंधेरा है, इसकी लाइट है भाई सारी बंद हो चुकी है, तो सारी की सारी लाइट है भाई मुझे जलानी पड़ेंगी। और सारी की सारी लाइट है भाई हाथ से लगती है, ये वाली लाइट तो मैंने खुद से लगाई थी। और वैसे तो भाई काफी ज्यादा रोशनी है हमारे इस घर के अंदर, लेकिन एक एक करके भाई बटन दबानी पड़ती है, मतलब कोई भी ऐसा मेन स्विच नहीं है कि एक बार बटन दबा दी सारी की सारी घर की लाइट ऑन हो जाए। और ये देखो भाई जिसके लिए मैं आया था वो सारे के सारे चीज भी कुक हो चुके हैं, तो ठीक है मैं एक कूलर भी लेके आ जाता हूँ, क्योंकि सारे के सारे चीज भाई मैं अपने हाथ से भर भर के गाड़ी में डालूंगा ना तो बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा, तो एक कूलर में लेके आ जाता हूँ। और आज के दिन इनको मैं बेच के थोड़ा बहुत प्रॉफिट और कमा लूंगा। और मेरी शायद तेल की जो मशीन है ना भाई उसके अंदर भी काफी ज्यादा तेल भी जमा हो गया होगा, तो भाई उस वाले तेल को भर के भी मैं बेच दूंगा भाई, बहुत ज्यादा पैसा आ जाएगा फिर तो। और जो हमने लोन लिया था ना भाई उसको भी मैं चुका दूंगा, क्योंकि भाई उसका इंटरेस्ट है ना ट्वेंटी फाइव परसेंट है, और वो मैंने टाइम पे चुकाया नहीं ना भाई, तो उसका मुझे लगभग ढाई हजार के तीन हजार डॉलर देने पड़ जाएंगे, तो पांच सौ डॉलर का चूना भाई फालतू में लग जाएगा, जो कि बढ़िया बात नहीं है। फिलहाल तो भाई हमने सारे के सारे चीज भर दी अपने कूलर के अंदर। अब चलते हैं फटाफट से जनरल स्टोर, वहां से जरूरत की चीजें खरीद के लेके आते हैं। अगर भाई वहां पे मुझे वुडन प्लैंक्स भी मिल जाए ना तो बहुत ज्यादा मजा आ जाएगा, क्योंकि वुडन प्लैंक्स खरीदने के लिए भाई मुझे हार्डवेयर स्टोर जाना पड़ेगा, जो कि भाई हमारे जनरल स्टोर से दूर है। जनरल स्टोर तो भाई जैसे ही इस पहाड़ी को मैं क्रॉस करूंगा ना सामने ही दिख जाएगा मुझे।
और हमारी यूटीवी देखो भाई कैसे भी पहाड़ से कैसे भी चढ़ जाती है, इसलिए भाई ये मुझे बढ़िया लगती है गाड़ी। और कितनी भी बढ़िया बढ़िया हम लग्जरी कार्स खरीद लें, इस यूटीवी की जगह भाई अलग ही हमारे इस दिल में। और ये देखो भाई कैसी बोरिंग सी गाड़ी जा रही है हरे कलर की, तो इसको तो इग्नोर कर देते हैं और अपनी यूटीवी को खड़ा कर देते हैं यहाँ पे। अब ठीक है, इन लगे आतना भाई इस चीज़ को भी बेच देते हैं जनरल स्टोर पे ही। और चीज़ का प्राइस वैसे डबल चल रहा होगा बर्गर शॉप में, नहीं नहीं वो कल चल रहा था, अब तो हट गया होगा। और पहले तो भाई मैं सेल कर देता हूँ। और इधर चीज़ की कीमत मुझे मिल रही तीन सौ डॉलर, तो ठीक है तीन सौ डॉलर काफ़ी होते हैं। अब मैं ऐसा करता हूँ, इधर वुड वगैरह का तो कोई सीन नहीं भाई, वुड तो भाई हम इधर से नहीं खरीद सकते फिलहाल। तो ऐसा करता हूँ यहाँ से मैं वीट खरीद लेता हूँ काफ़ी सारा वीट, या फिर कुछ और भी चारे के रूप में है क्या इधर के? घोड़ा घास खाता है तो घास मिलती है क्या इधर? नहीं भाई घास वास तो नहीं मिल रही इधर, वीट ही मिल रहा है। तो ठीक है मैं वीट ही ले लेता हूँ। और I think भाई घोड़ा वीट तो नहीं खाता होगा यार, क्योंकि पता नहीं भाई मेरे को इतना ज्यादा क्लियर नहीं है, लेकिन ठीक है मैं रिस्क नहीं लेना चाहता इसलिए ये कर रहा हूँ। बाकी मुझे भाई थोड़ा थोड़ा आइडिया है कि घोड़ा वीट तो नहीं खाता, घोड़ा घास ही खाता है। और घास तो हमारे रेंज पे काफी ज्यादा यूं लगी पड़ी है ना, तो शायद वो उसी घास को खा के अपना पेट भर सकता है क्या भाई, पता नहीं भाई। अब उसकी हेल्थ बढ़ेगी या फिर घटेगी उसी से शायद हमें पता चल जाएगा कि भाई वो घास खा रहा है या फिर नहीं खा रहा। ठीक है भाई मैं ऐसा करूंगा, उसके लिए वीट वाला बोल नहीं बना रहा अभी, उसके लिए ना मैं पानी वाला बोल बना लेता हूँ, जिससे ना भाई मुझे ये आइडिया हो ही जाएगा कि अगर उसकी हेल्थ लगातार कम होती रही ना तो इसका मतलब ये है कि भाई उसको वीट ही खिलानी पड़ेगी मुझे। और उसकी हेल्थ अगर कम नहीं हुई तो भाई वो पक्का घास खा रहा है, जो कि और भी बढ़िया बात है भाई, हमें चारा खरीदने की भी जरूरत नहीं है फिर तो। और बस मैं ऐसा करूंगा वाटर बोल इसका मैं बना देता हूँ और उसमें ना भाई मैं पानी डाल देता हूँ, क्योंकि घोड़ा भाई प्यासा मर जाएगा वैसे तो, इसके अंदर जीरो ही पानी है। तो ठीक है मेरी बाल्टियां कहाँ पे भाई, मुझे बाल्टी अपनी लेके आनी है। भाई मैंने कुआं तो तोड़ दिया ना अपना, ओ शिट भाई मुझे फिर से कुआं बनाना पड़ जाएगा यार, दिक्कत हो गई भाई, दिक्कत हो गई। एक बार मैं विंड मिल में ट्राई करता हूँ, इससे पानी मिल जाएगा क्या मुझे? नहीं यार इससे पानी नहीं मिल रहा यार, शिट भाई शिट, दिक्कत हो गई। इसके अंदर से पानी निकाल सकता हूँ क्या मैं? नहीं यार इसके अंदर से भी पानी नहीं निकाल रहा ये। अबे भाई मुझे पानी का कैंपर खरीद के ले आता हूँ मैं, ठीक है पानी का कैंपर तो खरीद सकता हूँ ना। हाँ मैं जनरल स्टोर पर जाकर पानी का कैंपर ही खरीद के ले आता हूँ भाई, मुझे फिर से जनरल स्टोर पर जाना पड़ेगा। तो मैं फटाफट से पानी का कैंपर खरीद के ले आता हूँ। तीस डॉलर का भाई वाटर टैंक मिल रहा है तो मैं दो खरीद लेता हूँ, क्योंकि अगर मैं अलग से घोड़े के लिए विंड मिल बनाऊँ या फिर कुआं बनाऊँ तो भाई इतना ज्यादा सही नहीं है कि घोड़ा कितना ही पानी पिएगा भाई, दो कैंपर पता नहीं कितने ज्यादा दिनों में जाके पिएगा। तो मैं ऐसा करूंगा भाई टाइम टाइम में ना उसके लिए कैंपर ही खरीद के ले आया करूंगा, या फिर हमारे पास जब ज्यादा घोड़े हो जाएंगे ना तब मैं उसके लिए एक ऑटोमेटिक विंड मिल बना दूंगा, जिससे भाई उसका जो वाटर बोल है ना वो अपने आप ही भर जाया करेगा। फिलहाल तो भाई पता नहीं मैंने गलत रास्ता ले लिया है, क्योंकि ये पहाड़ी बहुत ही ज्यादा तीखी है। और ये देखो भाई मेरी गाड़ी बुरी तरह से ओ बहुत ही ज्यादा स्पीड में जा रही है, और भाई लकी है जो हमारा एक बार भी हम ठुके नहीं और इजिली सेफ लैंडिंग हमारी हो चुकी है। तो सबसे पहले तो मैं ऐसा करता हूँ भाई सो ही जाता हूँ। अगले दिन ओ शिट भाई, ओ शिट ओ शिट, अंधेरे में दिखाई नहीं है। और हमारा टेंट किधर है, ये रहा ना टेंट, ठीक है यहाँ पे मैं सो ही जाता हूँ पहले तो। अगले दिन भाई काम कर लेंगे अगला। तो ऑलरेडी गाइस अगला दिन भी हो चुका है। तो भाई अब मुझे काम क्या करना है, मुझे अपने घोड़े के वाटर बॉल में पानी भरना है। और यार देखो सामान मैं ऐसे बिखरा छोड़ देता हूँ, मैं सामान को सिस्टमेटिक तरीके से नहीं रखता भाई, ये मेरी गलती है। फिलहाल तो अपने इसको मैं यहाँ रख देता हूँ, लाइट कर देता हूँ बंद, और बाल्टी के अंदर पानी भर लेता हूँ। और पानी इसमें आ जाएगा भाई सात लीटर, और इस सात लीटर पानी आए थे। ओ ये देखो भाई घोड़ा भी क्या मस्त सो रहा है भाई अकेला, लेकिन इस घोड़े के लिए ना मुझे थोड़ा बुरा सा लग रहा है, मतलब भाई ये अकेला ही है, इसके साथ कोई और एनिमल नहीं है। और ये बेचारा थोड़ा मायूस सा भी लग रहा है, लेकिन क्या कर सकते हैं भाई, इतना पैसा भी तो नहीं है, हम दूसरे घोड़े खरीद लाए अभी या फिर घोड़ी खरीद लाए, पैसा तो है नहीं हमारे पास। सिर्फ कितना पैसा हमारे पास, सिर्फ पंद्रह सौ चौसठ डॉलर है हमारे पास और ढाई हजार का लोन भी है। और ये देखो भाई हमें देख के भगने लग जाता है। अबे भाई हम तेरे नए मालिक है भाई। और ये मेल है या फीमेल है मेरे को इतना भी नहीं पता भाई, कुछ तरीका है क्या पता करने का, पता चल जाए जैसे मेल है या फिर फीमेल है, भाई कोई पता नहीं चल रहा। और मुझे ये भी नहीं पता कि भाई अगर मैं फीमेल घोड़ा लेके आऊँ तो हमें बच्चे मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे, या फिर हम घोड़े सिर्फ ऑक्शन से ही खरीद सकते हैं। वैसे घोड़े में कोई कमी नहीं है, घोड़ा बहुत ही ज्यादा औसम है, बस इसकी जो आंखों का कलर है ना वो भाई मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा, बहुत ही ज्यादा डरावना लग रहा है। अब ऐसा करता हूँ थोड़ी सी और ट्रेनिंग कर लेता हूँ इसकी। और भाई घोड़ा बादल भाई तगड़ा ही है ये तो। और कूजा कूजा ओ तेरी भाई क्या मस्त है, इसके बाहर मैं कुदाना नहीं चाहता, इसी के अंदर इसकी ट्रेनिंग कराना चाहता हूँ। तो ऑलरेडी गाइस मैं इसकी ट्रेनिंग करा के भाई इसको अच्छी तरह से ट्रेन कर देता हूँ और उसके बाद चलेंगे फिर भाई हम हंटिंग पे, जहाँ पे हम हंट करेंगे अच्छे अच्छे खतरनाक जानवरों को, और वो सब हम कंटिन्यू करेंगे अगली वीडियो में। और आपको अगर ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना। तो मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए सबको बाय।